Indian National Trade Union Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष अंबाती कृष्णा मूर्ति और राष्ट्रीय महासचिव सुभाष चंद्र ठाकुर की अगुवाई में आज दिल्ली के लक्ष्मीनगर में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। प्रेस वार्ता में राष्ट्रीय मजदूर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष अंबाती कृष्णा मूर्ति ने कहा कि वह केंद्र सरकार द्वारा जारी किए गए बिलों के विरोध में है और दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे किसान व देश के सभी किसान दलित शोषित मजदूर वर्ग के साथ है। केंद्र सरकार द्वारा हमेशा से एक तरफा फैसले लिए गए हैं, जिससे जनता परेशान हुई और पूंजीपति मालामाल हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी पूंजीपतियों की सरकार है, जो पूरे देश में मजदूर किसान भाइयों का शोषण कर रही है। साथ ही प्रेस वार्ता में राष्ट्रीय मजदूर कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव सुभाष बिहारी ने मोदी सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि मोदी सरकार किसान मजदूर विरोधी सरकार है। आज गलन भरी सर्दी में हमारे देश के अन्नदाता सड़कों पर बैठने को मजबूर है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी और कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर अपने ऑफिस में बैठकर चिट्ठी भेज रहे हैं। अगर वह किसानों के हितैषी होते तो क्या वह उनके पास जाकर बात नहीं कर सकते थे? और किसानों को अगर यह बिल मंजूर नहीं है तो वह उनके कैसे हित में हो सकते हैं? कार्यक्रम में जनरल ऑफ सेक्रेटरी दयानंद राव, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रीति सिंह, राष्ट्रीय सचिव महंत तिवारी, मीडिया प्रभारी ओम प्रकाश राव, अलीगढ़ मंडल अध्यक्ष बी के चौहान आदि लोग मौजूद रहे। और क्या कुछ कहा अंबाती कृष्णा मूर्ति ने, देखिए हमारी स्पेशल रिपोर्ट में। INBCN NEWS के लिए दिल्ली से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।